बेस्स लाप्टॉप अंदर 80,000 देखो जब भी हमने 80,000 रुपीज अपने नए लाप्टॉप क्यों पर इंवेस्ट करने होती है ना तो सब कुछ एकदम बेस्ट मिलेगा अपने को लेकिन एक चीज़ का ध्यां रखना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्ट आपको आज मैं बताऊंगा वीडियो के अंदर सबसे पहले ये चीज़ जान लो कि इस पजट के अंदर आपको इंटल की सीरीज में तीन तरह के प्रिशेसर मिल जाती है यू पी और एच उनका डिफरेंस देखेंगे वीडियो के अंदर और सबका कंपरेजन करेंगे उनके स्कोर्स चेक करेंगे ताकि आपके लिए एकदम ही पॉफेक्ट लैप्टॉप असी जार के अंदर आपको पता तिन एंट लैप्टॉप ए स्टूदेंट्स या फिर आपने ओफिस के काम के लिए लैप्टॉप आई करना है परफेक्ट आप्शन रहेगा आपके लिए अब इसके अंदर हम कौन से काम कर सकते हैं आपकी हैवी कोडिंग हो जाएगी वेब डिवेल्पेंट हो जाएगी प इंबरेजन में ज्यादा बेटर है छोड़ा बत रफ तफ आप इस लैप्टॉप को एजली यूज़ कर सकते हो अब लैप्टॉप के अंदर आपको मिल जाते हैं इंटल कोर आइफाइड फाइफ प्रसेसर वाले प्रसेसर होते हैं सबसे पहले होते हैं यू सीरीज के प्रस प्रसेसर होते हैं उनके उपर हम हैवी काम नहीं कर सकते हैं बट उनका बेठा़ी बैकप हमйरे वहें सब्सक्राइब होते हैं फिर उससे बैटर हैं पी सेरीस का प्रसेसर, जिसके इंदर हम थोड़े बहुत है है लैप्टॉप्स के अंदर उन दोनों के comparison में 12500H की जो performance है वो ज़्यादा बैटर है तो इस चीज का आपने ज़रूर ध्यान रखना कि आपने i7-12 generation देखा और कर लिया यहां पर फिर आपकी चीज गलत हो जाएगी सिक्स्टीन जीबी की डिस्प्लेयर आइपस एंटिक लेर तीन सो निट्स की ब्राइटनेस वन हंडर परसेंट ऐसा जीबी के कारण आपको जो कलर्स दिखते हैं अपनी डिस्प्ले के अंदर वह बहुत ही जादा का काम होता है जिसके अंदर कलर्स बहुत ही साधा मैटर करते हैं तो यह डिस्प्ले उन सभी कामों के लिए एकदम परफेक्ट ऑप्शन है वैसे अगर आपने कंटेंट करना तो इसके अंदर आपको बहुत ही बढ़िया कलर्स मिलेंगे इंटल के आयरिस ग्राफिक्स होग तो इस चीज़ का भी आपने ध्यान अखना ओके प्रोफेशनल काम के लिए एच्पी का ये लैप्टॉप एकदमी परफेक्ट ऑप्शन है आपने इसे जरूर कंसिडर गरना ओके इसका जो बेस्पाइल का वह आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा अगला लै ओवरॉल देखा जाए तो 12500H की जो परफोर्मेंस हो बढ़िया रहेगी बड़ ये भी प्रोसेसर टोटली वर्थ है बहुत ही पाफुल प्रोसेसर है और यो सीरीस का प्रोसेसर है तो इसके अंदर आपको बैटरी बैकप मिलेगा वह बहुत ही अच्छा मिलेगा सारे प्र रखे हैं इसकी बिल्कॉलिटी सर्टिफाइड है तीन चार सालों तक की लैपटोप आपका द्यूरेबिल्टी के मामले में कई नहीं जाने वाला 16 जीबी की रैम आपको लैपटोप के अदर प्रिंस्टॉल मिल जाती है डीडियर 4 रैम है डूल चैनल 3200 MHz वाली साथ में 512 नाजीबी के एसदे विच इस एक्सपेंडेबल 15.6 इंचेस के डिस्प्ले मिल जाएगे आपको लैपटोप में फुल एश्टी आई पस लेवल पैनल है 60 हर्स का रिफेश्ट एट 45 परसें एंटी इंटल के आइरेस ग्राफिक्स दे रखें लैपटोप में इसका जो वेट लैपटोप में तो यह भी लैपटोप एकदम ही बड़ी आप्शन आपने से ज़रूर कंसेडर करना है बैस्पाइ लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा अगला लैपटोप असूस का लैपटोप असूस हुबक 15 OLED डिस्प्ले वाला देखो 15 इंचिस के वाला लैपटोप है और जो हमने एच्पी वाला लैपटोप देखा ना उससे बड़िया प्रसेसर आपको इसकंदर मिल जाएगा बैक लिट कीबोर्ड दिया गया लैपटोप में प्राइवेसी शटर कैमरा मिल जाएगा 75,000 रुपीज इसका करन प्राइस है मिलीटरी ग्र दोनों चीजे में एक्सपैंडेबल मिल जाती है तोटली फ्यूचर प्रूफ लैपटोप में ऐसे कह सकता हूँ 16GB की रैम हमें प्रिंस्टॉल मिल जाती है DDR4 3200 MHz वाली विच इस एक्सपैंडेबल और 24GB तक हम इसकी रैम का एक्सपैंड कर सकते हैं साथ में 512GB के SSD मिल जाती है 100% DCI-P3 63Hz का रिफेश्ट दिया गया 0.2 मिलिचेकंड इसका रिस्पॉंस टाइम है यह सारे फीचर्स आपको इसके डिस्प्ले में मिल जाती है और इन सिंपल वर्स इसका जो डिस्प्ले एक्सपीरियंस है ना वो एकदम दी बेस्ट है इंटल के आइरिस ग्र डाम इसका वेट है टाइप-C चारजिंग हमें नहीं मिलती बट टाइप-C पोड दिया गया वानों दी बेस्ट लैप्टॉप है जरूर कंसिडर करो इसी भी आप अब देखो इसी बेड़िट में हमें एपल का लैप्टॉप मिल जाता है एपल 2020 MacBook Air बट इसे बाइगरने से पहले यह चीज़ समझ लो कि यह लैप्टॉप उनके लिए जिनको प्रड़क्टिविटी वाले काम करने अपने लैप्टॉप पे कभी कभी गेम खेलने तो वह चीज़ इसके उपर पॉसिबल है लेकिन आपको प्रफेशनल यूजज के लिए बढ़िया परफॉर्मेंस च साथ हो जाती है 80,000 पे इसका करन प्राइज है अलुमीनियम बॉड़ी वाला लैप्टॉप है इसके अंदर आपको 8-core CPU मिल जाता है Apple M1 चिप यह M1 चिप वाला मॉडल है 8GB की RAM मिल जाती है आपको DDR4 Unified Memory इसकी RAM expandable नहीं है 256GB की SSD मिल जाएगा आपको लैप्टॉप में तो 1200 ग्राम इसका weight है बहुत ही handy laptop मैंसे कह सकता हूँ अगर आपको अपने साथ laptop carry कर ना तो ये laptop आपके लिए एक दमी perfect option है बैकलिट कीबोर दिया गया लैप्टॉप में fingerprint sensor भी मिल जाएगा one of the most selling laptop है spirit का go for it अभी ये laptop है Asus का Asus Ubook S15 OLED laptop ये उनके लिए जो अपने budget को थोड़ इसके प्राइस के साथ सबसे पहले इसके एडिशन फीचर को चेक कर लेते हैं देखो fingerprint sensor दिया गया लैप्टॉप में privacy shutter camera के साथ और बैकले चिकले कीबोर्ड मिल जाएगा आपको आफ्टर देखो अभी तक कि जितने भी लैप्टॉप मैंने आपको बताई है ना उन सब के इसके स्कोर्स देखने से पहले आप ये चीज़ समझ लो कि ये वो सीरीज वाला प्रोसेसर है इसके अंदर कुछ चीज़े होनी पक्क है थंडर बोल फॉर पोर्ट मिल जाएगी आपको वाइफाई और ब्लुटूथ इन दोनों का लेटेस वर्जिन मिल जाएगा वाइफा से फास्ट चारजिंग की सबोर्ट मिल जाएगी आपको लैटॉप में तो ये जो सारे फीचर्ज ना वो आपको इवो सीरीज के अंदर मिल जाते हैं अब देखते हैं इसके स्कोर्स देखो जितने भी प्रोसेसर हमने इस वीडियो के अंदर एक्स्प्लेइन किया है उन सब आपके सामने है इसकी जो परफॉर्मेंस है डाट इस टोटली अन बीटेवल एट सीरीज का प्रिशेसर है आई सेवन प्रिशेसर है और यह टोटली फ्यूचर प्रोफ लैप्टॉप यह 16 जीबी की रैमल जाएगी आपको 3200 महर्स वाली विच इस एक्सपेंडेबल इसका जो बैटर परकाप यह टोट इस बजट के अंदर बताए है वह सभी के सभी लैप्टॉप एक्टॉप एक्टेट लैप्टॉप से बेस्ट लैप्टॉप है आखे बंग करके आप इस लैप्टॉप को बाई कर सकते हो दिखोर सिंपल चीज है कि मैंने जितने भी इस बाई कर लो और अगर अगर आपने इसी बड़ेट के अंदर गेमी लैप्टॉप लेना है जिस पे आपर डेटिंग भी कर सको तो लेट वाली वीडियो देख लो और अगर आपका बजट सेविंटी थाउजट रोपीज के है और आपने प्रफेशन लैप्टॉप आय कर हो और आप हो